Hello दोस्तों, मैं हूं मीर और अपने वादे के मुताबिक आज मैं एक्सप्लेन करूंगा एक सच्ची घटना पर बनी बहुत ही बढ़िया heist movie El Robo del Siglo को, जिसका इंग्लिश में नाम the heist of the century है। ये एक सच्ची कहानी है जिसमें अर्जेंटीना के 5 लोगों ने उस देश के इतिहास की सबसे बड़ी चोरी की थी, वो भी दिन दहाड़े पुलिस के सामने। और इस चोरी के दौरान एक भी इंसान को खरोच तक नहीं आई थी। ये मूवी अर्जेंटीना में ही बनी है। अगर रेटिंग की बात की जाए तो इसे बहुत ही पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला था और मुझे भी ये मूवी बहुत पसंद आई थी, तो उम्मीद करता हूँ आपको भी ये मूवी बहुत पसंद आएगी। So without wasting much time चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की शुरुआत में हम फर्नांडो को एक साइकियाट्रिस्ट के पास देखते हैं। उसे किसी किस्म का दुख या परेशानी नहीं थी, लेकिन उसे अपनी जिंदगी में खालीपन महसूस होता है, जैसे उसे कुछ करना है जो किसी और ने ना किया हो। फर्नांडो मार्शल आर्ट ट्रेनर था। एक रात बारिश में वो अपना काम खत्म करके घर लौट रहा था। उसे जॉइंट पीने की आदत थी, लेकिन तभी एक कार पानी उड़ाकर उसका जॉइंट बुझा देती है। वो जॉइंट को सामने ही बहते पानी में फेंक देता है। फिर फर्नांडो बस यूं ही उस बहती हुई जॉइंट का पीछा करने लगता है। आगे जाकर वो जॉइंट एक गडर में चली जाती है। जब फर्नांडो ऊपर देखता है, उसके सामने बैंक ऑफ रियो थी। वो तुरंत ही गडर के बाकी ढक्कन देखता है, फिर उन ढक्कन के जरिए नाले का पीछा करने लगता है, ये जानने के लिए कि गडर कहाँ निकलता है। फिर फर्नांडो एक पुल पर पहुंचता है जहां वो नाला खत्म हो रहा था। फिर फर्नांडो नाले के बड़े से पाइप में जाता है और उसी समय एक प्लान बनाता है। अगले दिन वो अपने एक दोस्त एल के पास जाता है। उसका एक छोटा सा परिवार था और एल मशीन्स बनाने में एक्सपर्ट है। वो फर्नांडो का साथ देने तैयार हो जाता है। साथ ही उसे बताता है इस प्लान के लिए उन्हें बहुत सारे पैसे लगेंगे, मतलब उन्हें एक इन्वेस्टर चाहिए। फिर फर्नांडो डॉक नाम के आदमी से मिलता है, लेकिन फिलहाल उसके पास पैसे नहीं है, लेकिन वो फर्नांडो की मदद करने तैयार है। वो किसी को जानता है जो उनके प्लान को फंड कर सकता है। फिर हम मारियो नाम के आदमी को एक ट्रैवल एजेंसी में देखते हैं। वो कहीं जाने के लिए टूर बुक कर रहा था, लेकिन वो अपने साथ $2000 लेकर आया था, जबकि उसे बस 2000 पेसो लाना था। पेसो अर्जेंटीना की करेंसी है। वो कहता है ये पैसे वो वापस नहीं ले जा सकता और उन्हें उन पैसों को रखने देता है। टूर मैनेजर उसकी बात मानकर पैसे अपने पास रख लेती है। फिर मारियो वहां से एक सलून में जाता है जहां उसकी बेटी लूसिया काम करती थी। वो हमेशा उससे अपने काम को लेकर झूठ बोलता रहता था, जिससे वो नाराज थी। लेकिन जाते हुए मारियो उसके लिए बहुत सारे पैसे छोड़ता है जो वो रख भी लेती है। फिर रात में वो उसी टूर एजेंसी के पास आता है और बूढ़ा होने के बाद भी आसानी से गैलरी पर चढ़ जाता है। दरअसल उसने उन पैसों के साथ एक ट्रैकर रखा था जिसके जरिए वो आसानी से ऑफिस की तिजोरी ढूंढ लेता है। फिर अपने लिफाफे के साथ वहां के बाकी पैसे भी चुरा लेता है और वहां से बाहर आ जाता है। लेकिन बाहर उसका कोई पीछा कर रहा था, ये फर्नांडो था। फिर फर्नांडो मारियो के घर की आंसरिंग मशीन में मैसेज छोड़ता है कि कल वो उससे एक जगह मिलना चाहता है, लेकिन तभी वहां मारियो आ जाता है। वो समझ गया था फर्नांडो उसका पीछा कर रहा था।
उसे लगता है फर्नांडो उसे लूटना चाहता है। मारियो उसे धमकी देकर वहां से चला जाता है। जब मारियो अपने घर आता है, आंसरिंग मशीन में उसे फर्नांडो का मैसेज मिलता है। वो समझ जाता है जिससे वो मिला था वो फर्नांडो ही था, क्योंकि उसमें उसकी खुद की भी आवाज थी। अगले दिन मारियो बताई हुई जगह फर्नांडो से मिलने पहुंचता है। दोनों पहले आम बातें करते हैं, फिर फर्नांडो उसे अपना ऑफर देता है। उन्हें बस एक बड़ी चोरी करनी है जिसके बाद उन्हें कभी कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर कार में फर्नांडो उसे बताता है अर्जेंटीना के सेंट्रल बैंक के रूल के मुताबिक किसी भी बैंक के कैशियर को 10,000 जमा होने के बाद उन्हें सेफ्टी डिपॉजिट बॉक्स में जमा करना पड़ता है और वही वो सारा पैसा होता है जो एक बैंक को चलाने के लिए लगता है। फिर फर्नांडो बैंक के सामने आता है और उसके सामने के गडर के ढक्कन में एक टेप डालता है। मारियो को कुछ समझ नहीं आ रहा था फर्नांडो क्या कर रहा है। फिर फर्नांडो उसे नाले में लेकर आता है। कुछ दूर चलने पर वो दोनों उस टेप तक पहुंच जाते हैं। फर्नांडो बोलता है वो अभी बैंक ऑफ रियो के नीचे है और सेफ्टी वॉल्ट उनसे सिर्फ 18 मीटर दूर है। लेकिन मारियो को बारिश की फिक्र थी, अगर बारिश आ गई तो वो लोग फंस सकते हैं। लेकिन फर्नांडो कहता है वो लोग उस दिन ही चोरी करेंगे जब मौसम साफ होगा। मारियो को भी उसका प्लान बहुत पसंद आता है। फिर मारियो अपनी बेटी से मिलने आता है, लेकिन वो डिनर के लिए लेट हो गया था, जिससे उसकी बेटी उससे नाराज हो जाती है। अगली मीटिंग में फर्नांडो के साथ मारियो और डॉग थे। दरअसल उनका प्लान था वो एक सुरंग बनाकर बैंक के अंदर घुसेंगे, लेकिन बैंक के अंदर मोशन सेंसर होते हैं। लेकिन फर्नांडो कहता है मोशन सेंसर्स मूवमेंट को नहीं पहचानते, बल्कि वो तापमान में आए बदलाव को पहचानते हैं। इसीलिए उसने स्लीपिंग बैग से एक सूट बनाया था जिससे मोशन सेंसर उन्हें डिटेक्ट ना कर पाए। उस सूट में फर्नांडो बेवकूफ लग रहा था, लेकिन फर्नांडो के पास बैंक के वॉल्ट को खोलने का कोई प्लान नहीं था, जिसके लिए उन्हें बैंक का फ्लोर प्लान चाहिए। अगले ही दिन फर्नांडो पहले बैंक की पार्किंग की फोटोज लेता है जो बैंक के बिल्डिंग के पीछे ही थी। फिर एल और फर्नांडो बैंक के अंदर जाते हैं। एल कुछ काम से बैंक के दूसरे फ्लोर पर जाता है और फर्नांडो वही बैठे बैठे फोटोज ले रहा था। कुछ देर बाद एल के वहां से जाते ही बाहर पुलिस आ जाती है। फर्नांडो जल्दी से निकलने लगता है, लेकिन बैंक का गार्ड उसे रोक लेता है और पुलिस वाला भी वहां आ जाता है। वो दोनों उसे बेसमेंट पे लेकर जाते हैं। जाते हुए फर्नांडो सेफ्टी डिपॉजिट बॉक्स के रूम को देख लेता है। अंदर ले जाकर वो दोनों उसे चेक करने लगते हैं क्योंकि उन्हें उस पर शक हो गया था, लेकिन उसके पास कुछ नहीं था और कैमरा भी एम्प्टी था। दरअसल उसने कैमरा की मेमोरी कार्ड पहले ही निकाल ली थी। उसे परेशान करने के लिए फर्नांडो उन पर ही भड़क जाता है। अब उनके पास बैंक के तीनों फ्लोर मतलब बेसमेंट, ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर के प्लान थे। फर्नांडो उस कमरे से घुसने का प्लान बनाता है जिसमें उसे रखा गया था। अब उन्हें बस नाले और बैंक के बीच का फासला पता लगाना था, जिसके लिए फर्नांडो डॉग को एक साइकिल से नाले के ढक्कन से बैंक तक नापने कहता है, जिससे टायर जितनी बार घुमा उसका कैलकुलेशन लगाकर वो पता लगा लेता है नाले और बैंक के बीच की दूरी कितनी है। अगले दिन फर्नांडो ट्रायंगल बनाकर ज्योमेट्री के जरिए हिसाब लगाता है उन्हें सुरंग कौन से एंगल से और कितनी लंबी खोदनी होगी, क्योंकि वो ज्योमेट्री में पहले से बहुत अच्छा है।
मारियो और उसकी बातों से हमें ये भी पता चलता है जो पैसे वो चुराएंगे बैंक के पास उन पैसों का इंश्योरेंस है, मतलब उनके चोरी करने पर किसी को खास नुकसान नहीं होगा, बस नुकसान बैंक को होगा। मारियो उसे डिपॉजिट बॉक्स के मालिकों के लिए कोई लेटर भी छोड़ने बोलता है। साथ ही वो उससे बैंक के सेफ्टी वोल्ट के बारे में पूछता है, क्योंकि अभी तक फर्नांडो ने उसे खोलने का रास्ता बताया नहीं था। तभी एल वहां आता है और सभी सामान लेकर नाले में जाते हैं। उन्होंने पहले ही वहां निशान लगा दिया था। फिर वो लोग सुरंग खोदना शुरू करते हैं। अगले दिन हम देखते हैं उनके साथ एक और आदमी एल्बर्टो है जो ट्रांसपोर्ट का काम देखने वाला है। वो लोग लॉकर्स को वेल्डिंग मशीन से खोलने के बारे में सोच रहे थे, लेकिन वेल्डिंग मशीन से भी उन्हें एक लॉकर खोलने में 1 से 2 मिनट का समय लगेगा और उन्हें 400 बॉक्सेस खोलने हैं और उनके पास सिर्फ 7 घंटे हो गए। फर्नांडो को इसे और भी जल्दी करना था, जिसके लिए उन्हें पहले उन सेफ्टी बॉक्सेस के लॉक को समझना होगा, जिसके लिए फर्नांडो एक लॉकर किराए पर लेने कहता है, लेकिन बैंक की किसी दूसरी ब्रांच में। अगले सीन में हम देखते हैं मारियो उसी बैंक की किसी दूसरी ब्रांच में एक सेफ्टी डिपॉजिट बॉक्स किराए पर लेता है और उसे खोलते समय उसके लॉक को ध्यान से देखता है। आगे हम एक और नए मेंबर गाइटा को देखते हैं जिसने वो वैन चुराई थी जिसमें अभी वो सब बैठे एल्बर्टो का इंतजार कर रहे थे। मारियो उसे चिल्ला रहा था क्योंकि उसने इतनी खराब और पुरानी वैन चुनी थी। तभी वहां पुलिस आ जाती है और ऑफिसर उनसे पूछताछ करने लगते हैं। वो वैन भी चोरी की थी, उन्हें लगता है वो लोग पकड़े जाएंगे, लेकिन तभी एल्बर्टो अपनी वाइफ के साथ वहां पहुंच जाता है। वो कहता है ये लोग उसके दोस्त है। दरअसल एल्बर्टो की मां ने पुलिस को कॉल किया था क्योंकि वो वैन बहुत देर से वहां खड़ी थी। फिर वो लोग एल्बर्टो के घर में उस वैन पर काम करने लगते हैं, लेकिन मारियो को ऐतराज था। एल्बर्टो ने अपनी वाइफ को भी इसमें शामिल कर लिया, लेकिन एल्बर्टो कहता है वो बहुत समय से इस काम में उसका साथ दे रही है, वो कभी किसी को कुछ नहीं बताएगी और उनके पास एल्बर्टो की बात मानने के सिवाय कोई चारा भी नहीं था। आगे हम देखते हैं वो लोग रेजर पॉइंटर के जरिए एकदम सटीक सुरंग खोद रहे थे, लेकिन थोड़ी ही देर बाद सुरंग में कुछ पत्थर गिर जाते हैं जिससे फर्नांडो और मारियो नीचे आ गिरते हैं। उन्हें तो कुछ नहीं होता, लेकिन उनकी ड्रिल खराब हो जाती है। फर्नांडो कहता है कल वो नई ड्रिल खरीद लेंगे, लेकिन इससे मारियो चिढ़ जाता है क्योंकि उसने इस काम में अपने बहुत पैसे लगा दिए थे और अभी तक फर्नांडो ने बताया नहीं था कि वो सेफ्टी वॉल्ट को कैसे खोलेगा, क्योंकि अगर सेफ्टी वॉल्ट नहीं खुला तो ये सब मेहनत और मारियो के पैसे बेकार जाएंगे। इसीलिए मारियो नाराज होकर वहां से चला जाता है। एक रात फर्नांडो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ छत पर लेटा हुआ था। तारों को देखकर वो कहता है रोशनी को पहुंचने में यहाँ बहुत टाइम लगता है, इसका मतलब अब तक वो तारे वहां होंगे भी नहीं। इस पर उसकी गर्लफ्रेंड कहती है ऐसा दिखता है वो तारे वहां है, लेकिन तारे वहां होते नहीं। ये बात सुनते ही फर्नांडो को कोई आइडिया आता है। वो तुरंत मारियो से मिलने पहुंचता है। पहले तो वो उससे मिलने तैयार नहीं होता, लेकिन बाद में मान जाता है। फर्नांडो कहता है उसने सब कुछ सुलझा लिया है। वो मारियो को बताता है बैंक के खुले होने के समय सेफ्टी प्रोटोकॉल अलग होते हैं और बैंक के बंद होने के बाद प्रोटोकॉल अलग होते हैं। साथ ही सामने से चोरी रोकने के लिए सिक्योरिटी सिस्टम है, साथ ही एक सुराग से होने वाली चोरी रोकने के भी तरीके हैं, लेकिन किसी ने भी ऐसा सिस्टम नहीं बनाया है जो इन दोनों चोरियों को एक साथ रोक सके।
फर्नांडो का मतलब था वो बैंक में तब घुसेंगे जब बैंक खुला होगा, तब सेफ्टी वॉल्ट भी खुले होंगे, वो भी बिना किसी अलार्म और मोशन सेंसर के। पुलिस को लगेगा कोई आम चोर है जो बैंक का कैश लूटने आए हैं। वो लोग पुलिस को ऐसा दिखाएंगे कि वो लोग दरवाजे से निकलना चाहते हैं और पुलिस ने ये मान लिया तो उन्हें कभी सुरंग का ख्याल भी नहीं आएगा। एक ऐसी सुरंग जिससे वो बैंक में जाएंगे तो नहीं, लेकिन वापस आएंगे। मारियो को ये प्लान बहुत पसंद आता है। फिर सब अपनी अपनी तैयारी करने लगते हैं। मारियो को हम एक बुक पढ़ते हुए देखते हैं। एल किसी मशीन पर काम कर रहा था, फर्नांडो भी किसी चीज की तैयारी कर रहा था। डॉक ईश्वर से इस चोरी के लिए माफी मांग रहा था। फिर मारियो प्रैक्टिस करता है उसे बैंक में बात कैसी करनी है। अब चोरी करने का दिन आता है। सब अपनी उंगलियों पर ग्लू लगाकर अपने फिंगरप्रिंट छुपा देते हैं। आधे लोग एल को नाले के पास छोड़ते हैं, वो अपना काम करने के लिए नाले में चला जाता है। फर्नांडो भेष बदलकर बैंक में पहुंचता है। फिर कार से मारियो और डॉग भी बैंक में एंट्री करते हैं। लॉबी में आने के बाद मारियो और डॉग फर्स्ट फ्लोर की तरफ जाते हैं, लेकिन वो सीढ़ियों पर ही अपना मास्क पहन लेते हैं और नीचे फर्नांडो और एल्बर्टो भी अपना मास्क पहनते हैं। मारियो और डॉग फर्स्ट फ्लोर पर सब लोगों को गन पॉइंट पर अपने कब्जे में ले लेते हैं और सभी कस्टमर्स को जमीन पर लेटा देते हैं। वहीं नीचे एल्बर्टो और फर्नांडो भी ऐसा ही करते हैं। सिक्योरिटी रूम में एक पुलिस वाला था। सीसीटीवी में ये सब देखकर वो लोकल पुलिस को इन्फॉर्म करता है। फर्नांडो भी वॉकी टॉकी के जरिए ये सब सुन रहा था। ऊपर मारियो कैशियर को अपने बैग में कैश भरने कहता है। एल्बर्टो बाहर जाकर पार्किंग गेट को लॉक कर देता है। बाहर पुलिस वाले आ जाते हैं। फर्नांडो एक आदमी को गन पॉइंट पर बाहर लेकर जाता है और पुलिस वालों को धमकी देता है, किसी ने भी गोली चलाई तो वो अंदर बंद लोगों को मार देंगे। फिर वो अंदर जाकर सबको बताता है पहला फेज खत्म हुआ। फिर मारियो एक औरत को नीचे लेकर आता है। फर्नांडो उसे गन पॉइंट पर ले लेता है और मारियो सिक्योरिटी रूम के पुलिस वाले को धमकी देता है, अगर वो फौरन बाहर नहीं आया तो वो उस औरत को मार देंगे। पहले तो वो नहीं मानता, लेकिन मारियो के धमकाने पर बाहर आ जाता है। फिर मारियो उसकी गन की मैगजीन निकालकर उसे गन वापस कर देता है और उसका मोबाइल ले लेता है। फिर गन पॉइंट पर उसे बाहर ले जाकर छोड़ देता है। फर्नांडो उस औरत को एक कमरे में बंद कर देता है। फिर फेज 3 शुरू करने कहता है। फिर सभी मिलकर बैंक में लगे पूरे कैमरास को तोड़ देते हैं। फिर फर्नांडो उस कमरे की अलमारी हटाता है जहां उसे रखा गया था। फेज 4 कहते ही उस दीवार की दूसरी तरफ से एल दीवार तोड़ना शुरू करता है और उस सुरंग के जरिए बैंक के अंदर आता है। फिर फेज 5 में वो दोनों जाकर कार से कुछ बैग्स लेकर बेसमेंट में आते हैं और किसी मशीन को असेंबल करने लगते हैं। फिर हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है। दरअसल एल ने एक कैनन पावर मशीन बनाई थी जिससे वो लॉक्स को सिर्फ 7 सेकंड में ही तोड़ देते हैं। ये देखकर फर्नांडो बहुत खुश होता है और उस मशीन से वो लोग बैंक के सेफ्टी डिपॉजिट बॉक्सेस को तोड़ने लगते हैं। अब अगला फेज था टाइम। सभी अपनी घड़ियां सेट करते हैं।
अब बैंक के बाहर स्पेशल फोर्स, मीडिया और अंदर बंदी बने लोगों के रिश्तेदार पहुंच गए थे। वहां हम पुलिस कैप्टन को देखते हैं। वो अंदर से छोड़े गए पुलिस वाले से बात कर रहे थे। वो उन्हें बताता है वो 4-5 लोग हैं, उनके पास हैंड और शॉर्ट गन्स है। वो लोग पैसे चुराने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने उसकी गन उसे वापस करके फोन ले लिया, मतलब उन्होंने उस पुलिस वाले को बचा लिया था, वरना उसके ऊपर गन गायब होने की इंक्वायरी हो सकती थी। कैप्टन को लगता है कहीं ये पुलिस वाला उनसे मिला हुआ तो नहीं। वही नीचे फर्नांडो और एल बॉक्सेस तोड़ने में लगे थे। वही ऊपर फर्स्ट फ्लोर पर एक लड़के को बाथरूम लगती है। डॉक उसे वही लगे गमले में करने कहता है, लेकिन उसकी सुसु निकलती ही नहीं। तभी उन्हें सुनाई देता है फोर्स छत पर चढ़ रही है। तभी मारियो को उस मोबाइल पर कॉल आता है जो उसने उस पुलिस वाले से लिया था। दूसरी तरफ बाहर से कैप्टन बात कर रहा था। फिर हमें थोड़ा फ्लैशबैक दिखाया जाता है। दरअसल फर्नांडो ने इस बारे में भी सोच रखा था। हमने जो बुक मारियो को पढ़ते हुए देखी थी वो फर्नांडो ने ही उसे दी थी। उसमें निगोशिएशन करने के तरीके थे, क्योंकि बैंक में कब्जा करते से पुलिस उन्हें घेर लेगी, इसीलिए लॉकर्स तोड़ने तक उन्हें पुलिस का ध्यान भटकाने के लिए कोई चाहिए था। पहले तो मारियो मना करता है, लेकिन फर्नांडो कहता है उसे बस एक्टिंग करनी है। साथ ही फर्नांडो मारियो को क्लासेस भी दिलवाता है। प्रेजेंट टाइम में मारियो पूरे कॉन्फिडेंट में कैप्टन से कहता है अगर बैंक के ऊपर एक भी पुलिस वाला हुआ तो वो लोगों को मारना शुरू कर देंगे। कैप्टन को कुछ शक नहीं होता और वो आदमियों को बैंक की छत से नीचे बुला लेता है, लेकिन बगल वाली बिल्डिंग पर दो स्नाइपर तैनात थे। कैप्टन मारियो से हॉस्टेजेस को छोड़ने के लिए उसकी डिमांड पूछता है, लेकिन मारियो को उसे देखना था, इसीलिए वो उसे सामने बुलवाता है और उसे देखने के बाद वो डिस्ट्रिक्ट अटर्नी को 1 घंटे में यहाँ लाने कहता है। वही नीचे फर्नांडो और एल ने बहुत सारे बॉक्सेस खोल लिए थे जिसमें कैश, सोना, चांदी और जेवरात थे। मारियो खुद को शांत कर रहा था। डॉक और एल्बर्टो ने लोगों को संभाला हुआ था। बाहर पुलिस और फोर्स को इतना ही पता था बैंक में जाने के दो रास्ते हैं, सामने से और दूसरा पार्किंग लॉट से। उन्हें हॉस्टेजेस की सिचुएशन पता नहीं थी और अभी तक उन्हें बस इतना ही समझ आया था कि वो लोग बैंक में बस चोरी करने की कोशिश कर रहे हैं और ये कोई आतंकवादी हमला नहीं है। वही अंदर उस लड़के को फिर से सुसु आती है। उसने उन लोगों के नाक में दम कर दिया था। मारियो उसे अपने पास बुलाता है। फिर बाहर कैप्टन को कॉल करके डिस्ट्रिक्ट अटर्नी मतलब डीए के बारे में पूछता है। कैप्टन बोलता है वो पहुंचने वाला है। साथ ही वो किसी एक हॉस्टेज को छोड़ने बोलता है ताकि उन्हें लगे वो उसके साथ कोऑपरेट कर रहे हैं, इसीलिए मारियो उस लड़के को छोड़ देता है। कुछ देर बाद कैप्टन उस लड़के के पास जाकर उससे अंदर की सिचुएशन के बारे में पूछने की कोशिश करता है, लेकिन वो इतना डर गया था कि कुछ बोल ही नहीं पाता और उसने पैंट में ही सुसु कर दी थी। कैप्टन मारियो से कहता है अगली बार किसी ऐसे को भेजना जो कुछ बता सके। साथ ही वो उसे सरेंडर करने के लिए कहता है क्योंकि कोई भी मरा नहीं, कोई घायल नहीं है, किसी को चोट तक नहीं लगी, तो इन सब से उसकी सजा कम हो सकती है। कैप्टन उसे वकील दिलवाने की भी बात करता है, लेकिन मारियो उसे झूठ बोलता है कि उसके साथ जो लड़के हैं वो दोबारा जेल नहीं जाना चाहते, मतलब वो मानने वाले नहीं, लेकिन वो उन्हें मनाने की कोशिश करेगा।
वहीं नीचे फर्नांडो और एल लगातार बॉक्सेस खोलने में लगे थे और उन्होंने बहुत सारे बॉक्सेस खोल भी लिए थे। बाहर पुलिस और फोर्स बस पहरा दिए खड़ी थी। उन लोगों ने सभी हॉस्टेजेस के फोन एक जगह जमा कर लिए थे। तभी किसी का फोन बजता है। वो वही बैठी एक बूढ़ी औरत का था। उन्हें पता चलता है आज उस दादी माँ का बर्थडे है। मारियो उन्हें विश करता है। डॉक एक हॉस्टेज से चॉकलेट लेता है। तभी कैप्टन को उसके स्नाइपर बताते हैं वो लोग किसी बूढ़ी औरत का बर्थडे मना रहे हैं, जिस पर उसे यकीन ही नहीं होता। अंदर वो लोग दादी माँ का बर्थडे मनाते हैं। फिर प्रेजेंट के रूप में मारियो उसे बाहर छोड़ने आता है और उसे उस पुलिस वाले की गन की मैगजीन भी पुलिस वालों को देने कहता है। फिर दादी माँ को बाहर छोड़ देता है। फिर कैप्टन को कॉल करता है। कैप्टन बोलता है वो उन्हें बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। बगल में ही वो दादी माँ थी जो बोल रही थी वो लोग बहुत अच्छे हैं। मारियो पर्दा हटाकर खिड़की के सामने बैठ जाता है, जिससे वो स्नाइपर के निशाने पर था जो ऑर्डर का वेट कर रहे थे। मारियो उससे कहता है वो 15 साल बाद जेल से बाहर आया है। जब डिस्ट्रिक्ट अटर्नी उसे गारंटी देगा कि उसे ज्यादा सजा नहीं होगी तब वो सरेंडर कर देगा। ये सुनते ही कैप्टन स्नाइपर्स को शूट करने से मना कर देता है और मारियो भी वहां से उठ जाता है। दरअसल मारियो चेक कर रहा था वो लोग उन्हें शूट करेंगे या नहीं, साथ ही वो उन लोगों का टाइम भी वेस्ट कर रहा था। कैप्टन बताता है वो सरेंडर कर देगा, लेकिन फिर भी उसे कुछ गड़बड़ लग रही थी। वही नीचे ओवरहीट की वजह से कैनन पावर मशीन बंद हो जाती है और अभी बहुत सारे बॉक्सेस बचे थे। वही ऊपर मारियो को कैप्टन का कॉल आता है क्योंकि डीए वहां आ गया था, लेकिन तभी फर्नांडो उसे कहता है ओवरहीट से मशीन बंद हो गई है, उन्हें और टाइम चाहिए। दूसरी तरफ मारियो डीए का नाम सुनते ही उसे गालियां देने लगता है क्योंकि पिछली बार उसने उसकी मदद नहीं करी थी। मारियो डीए से बात करने से मना कर देता है और कैप्टन से कहता है वो खुद अपने लॉयर से बात करेगा। कैप्टन उसके लॉयर का नंबर मांगता है, तब मारियो वही रखे हॉस्टेज के किसी मोबाइल का नंबर उसे देता है। कैप्टन डीए पर ही शक कर रहा था। वही नीचे मशीन शुरू हो गई थी। वो फिर बॉक्सेस तोड़ना शुरू करते हैं। अब उन्हें सोने की ईंटें मिलने लगी थी। फिर उसी मोबाइल पर कॉल आता है जिसका नंबर मारियो ने उसे दिया था। फिर मारियो खुद अपना ही वकील बनकर बात करता है। वो इतनी अच्छी एक्टिंग करता है कि दूसरी तरफ डीए को भी शक नहीं होता। मारियो ने उन्हें बोला था ग्रे सूट वाले ने उसका नंबर दिया है। ये सुनकर मारियो कहता है कि वो वहां तुरंत पहुंच रहा है। अब वो लोग मारियो के वकील का इंतजार करेंगे, लेकिन कैप्टन को कुछ शक हो रहा था। वही नीचे मशीन फिर से बंद हो गई थी और उनके जाने का भी समय हो गया था। एल उन्हें निकलने कहता है, लेकिन मारियो उसे फिर से कोशिश करने कहता है, लेकिन मशीन काम नहीं करती। दरअसल फर्नांडो को लालच आ गया था और वो लोग अपने तय किए हुए टाइम से 5 मिनट लेट भी हो गए थे। लेकिन तभी उसे अपने साइकेट्रिस्ट की एक बात याद आती है कि जब भी कोई सोचता है उसका प्लान परफेक्ट है, वो तब ही गलत होता है। इस बात से फर्नांडो होश में आ जाता है। वो फेज 7 शुरू करने कहता है और डॉग और मारियो नीचे आ जाते हैं और सभी मिलकर पैसों के बैग्स को सुरंग में फेंकने लगते हैं। ऊपर उन लोगों ने सभी हॉस्टेजेस को एक जगह ला लिया था।
और मारियो उन लोगों पर नजर रखे हुए था। फिर फर्नांडो मारियो से आखिरी फेज पिज्जा अप्लाई करने कहता है। मारियो कैप्टन को कॉल करता है। पहले वो अपने लॉयर के बारे में पूछता है। कैप्टन दूसरे ऑफिसर से उसके लॉयर को कॉल करने कहता है, जो फोन मारियो के पीछे ही था। फिर मारियो कैप्टन से 5 पिज्जा मंगवाता है। वही नीचे एल, डॉग और एल्बर्टो सुरंग में चले जाते हैं और फर्नांडो उन्हें बाकी के बैग्स देता है। वही बाहर कैप्टन को समझ नहीं आ रहा था, जब उन लोगों को सरेंडर करना ही था तो वो टाइम क्यों मांग रहे थे। दूसरे ऑफिसर को लगता है वो लोग लड़ने की तैयारी कर रहे होंगे। तभी वह बैंक का मैनेजर आता है। कैप्टन उससे पूछता है पार्किंग और छत के अलावा बैंक से बाहर जाने का कोई और रास्ता है, लेकिन उसके मुताबिक कोई और रास्ता नहीं था। फिर कैप्टन मारियो को कॉल करता है, लेकिन उसका फोन बंद था और उसके वकील का भी। उसे कुछ गड़बड़ लगती है। तभी उसे जमीन पर गडर के ढक्कन दिखाई देते हैं। जब वो आगे जाकर देखता है तब उसे समझ में आता है उन लोगों ने बाहर जाने का कोई दूसरा रास्ता बनाया है। वही अंदर सब मिलकर सारे माल को सुरंग के जरिए नीचे फेंकते हैं और एल सब उठाकर नाव में रखने लगता है। वही ऊपर फर्नांडो एक कपड़ा बिछाकर उस पर सारे हथियार रख देता है। फिर हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहां हमें पता चलता है वो सारे हथियार नकली है, बल्कि नकली नहीं वो सभी खिलौने हैं, क्योंकि फर्नांडो नहीं चाहता था कि कोई भी गलती से भी एक भी गोली चलाए। लेकिन पुलिस को कैसे पता चलेगा वो हथियार नकली है, इसीलिए प्रेजेंट टाइम में फर्नांडो पुलिस के लिए वो हथियार छोड़ रहा था। फिर मारियो सभी हॉस्टेजेस के सिर नीचे करवाता है और उन्हें वही छोड़कर नीचे भागता है। नीचे जाने पर फर्नांडो उसकी भी गन वहां रख देता है। साथ ही वो बॉक्सेस के मालिकों के लिए एक नोट भी छोड़ता है। वही हॉस्टेजेस को समझ में आता है यहाँ अब कोई नहीं है। वो सभी अपने अपने मोबाइल उठा लेते हैं। बाहर कैप्टन दूसरे ऑफिसर को समझाने की कोशिश कर रहा था कि वो लोग गडर के रास्ते से बाहर निकल चुके हैं, उनके फोन बंद है और अंदर कोई दिखाई भी नहीं दे रहा। लेकिन ऑफिसर कैप्टन की बात मान ही नहीं रहा था। तभी बाहर खड़े हॉस्टेजेस के रिश्तेदारों को अंदर से उनका कॉल आने लगता है। तब जाकर वो कैप्टन की बात मान जाता है और स्पेशल फोर्स मंगवाता है। एक फोर्स की टुकड़ी गडर के रास्ते से अंदर जा रही थी और दूसरी फोर्स बैंक के अंदर जाती है। वही नीचे मारियो और फर्नांडो दीवार टूटने के मलबे को साफ करते हैं। वही पूरी फोर्स बैंक में घुस गई थी। फिर दोनों भी सुरंग के अंदर जाते हैं। फोर्स बेसमेंट तक पहुंच गई थी। वो दोनों रस्सी के जरिए उस अलमारी को गड्ढे के सामने सरकाते हैं, फिर रस्सी खींच लेते हैं। सभी नीचे आ चुके थे, लेकिन उनके बोट की मशीन चालू ही नहीं होती, इसीलिए वो लोग चप्पू की मदद से आगे बढ़ने लगते हैं। फिर हमें एक और फ्लैशबैक दिखाया जाता है। दरअसल फर्नांडो ने इस बारे में भी सोच रखा था कि पुलिस को उनके सुरंग वाले प्लान का भी पता चल सकता है, तब वो उन्हें दोनों तरफ से घेर लेंगे। इसीलिए उन्होंने पुलिस को रोकने के लिए वहां पहले से बांध बना दिया था और जिस रास्ते से वो आए थे वहां से वापस नहीं जाएंगे, बल्कि नाले में आगे बढ़ेंगे। वही जब कैप्टन नीचे पहुंचता है उसे कहीं भी एग्जिट दिखाई नहीं देता, लेकिन तभी उसे जमीन पर पैरों के निशान दिखाई देते हैं। वो तुरंत वहां से अलमारी हटवाता है। उसके पीछे गड्ढे में उसे बम लगा हुआ मिलता है। वही नीचे किस्मत से उनकी बोट की मशीन भी चालू हो जाती है और वो लोग तेजी से आगे बढ़ने लगते हैं। तभी कैप्टन को भी पता चलता है उनके हथियार नकली थे, मतलब वो बॉम्ब भी नकली है जिसने उन्हें इतनी देर से रोक कर रखा। कैप्टन उन्हें गालियां देते हुए तुरंत सुरंग में जाता है, लेकिन वहां कोई नहीं था। वो लोग अपनी तय की हुई जगह पहुंच जाते हैं जहां ऊपर गाइटा वैन के साथ उनका इंतजार कर रहा था। वो वैन का पंचर बनाने का नाटक करते हुए गडर के ढक्कन के ऊपर खड़ा था। फर्नांडो ऊपर चढ़कर उससे कांटेक्ट करता है। वो तुरंत वैन के अंदर आकर पहले वैन का फिर एक मशीन के जरिए गडर का ढक्कन खोलता है। फिर फर्नांडो ऊपर आता है। सबके ऊपर आने के बाद एल पूरे माल को ऊपर भेजने लगता है। वहीं बैंक के पास कैप्टन सुरंग के जरिए नाले तक पहुंचता है और तभी फोर्स भी वहां पहुंचती है, लेकिन उनके हाथ कुछ नहीं आता। बैंक से बहुत दूर उन लोगों ने सारा माल ऊपर खींच लिया था। फिर एल भी वैन में आ जाता है और फर्नांडो गडर का ढक्कन लगा देता है। उनके जाने से पहले उनके सामने से पुलिस की कार जाती है, जिसके जाने के बाद सब चैन की सांस लेते हैं। मारियो कहता है ये खटारा वैन इस दुनिया की सबसे महंगी वैन बन चुकी है और वो लोग आसानी से वहां से निकल जाते हैं। फिर हमें बैंक दिखाया जाता है जो उस जगह से कितना दूर था। वही बैंक में पुलिस वाले उनके नकली हथियार देखते हैं और उनके सामने ही टूटे हुए लॉकर्स भी। सबके मुंह उतर चुके थे कि कैसे उन लोगों ने उन सभी को बेवकूफ बनाया। साथ ही नोट पर लिखा था, in the rich neighbourhood without weapons और records, it's money only and not love. अगले सीन में सभी उन पैसों के सामने बैठे थे। फिर सभी चैन की सांस लेते हैं क्योंकि ये सपना नहीं सच था। फिर सभी लोग सेलिब्रेट करते हैं। कुछ समय बाद सब मिलकर पैसों को गिन रहे थे और गीले हुए पैसों को सुखा रहे थे। फिर वो लोग उस वैन को भी जला देते हैं जिससे कोई सबूत ना बचे। अब समय कुछ आगे बढ़ता है। फर्नांडो वेकेशन के लिए निकल गया था। उसे पता चलता है उन्होंने जो चोरी की है वो अर्जेंटीना देश के इतिहास की सबसे बड़ी चोरी है। मारियो ने अपने लिए बहुत सारी सोने की चीजें ली थी, साथ ही बहुत सारी अंगूठियां भी। एल्बर्टो अपनी वाइफ के लिए एक नई गाड़ी खरीदता है जिसे देखकर उसकी बीवी बहुत खुश होती है। डॉक ने तो अपने घर में ही चर्च बनवा लिया था। एल ने अपने बेटे के लिए एक बहुत ही बड़ा वीडियो गेम लिया था। सब अपनी जिंदगियों में खुश थे। मारियो ने अपनी बेटी को भी मना लिया था। फर्नांडो अपने एडवेंचर पर था, लेकिन एल्बर्टो कुछ ज्यादा ही अय्याशी कर रहा था और एक दिन उसकी वाइफ उसे दूसरी लड़की के साथ किस करते हुए देख लेती है, जिससे उनका वहां झगड़ा होता है और वही होता है जिस बात का हमें डर था। वो सीधा पुलिस के पास जाकर बता देती है उसके पति एल्बर्टो ने ही बैंक ऑफ रियो में चोरी की थी। मुझे ये समझ नहीं आता जब भी औरतों को उनके पति के चीटिंग के बारे में पता चलता है वो उनकी जिंदगी बर्बाद करने पर क्यों तुल जाती है। हस्बैंड तो नहीं सोचते कि उनकी बीवी अगर कभी चीटिंग करते हुई पकड़ी गई तो वो उनकी जिंदगी बर्बाद कर देंगे। मैं चीटिंग का सपोर्ट नहीं कर रहा, लेकिन पर्सनल लाइफ का काम से क्या लेना देना। लड़कियां लड़कों की प्रोफेशनल लाइफ भी तबाह कर देती है। खैर मूवी में वापस आते हैं। अब होना क्या था, पुलिस एल्बर्टो को गिरफ्तार करती है, फिर उसके घर से सारे पैसे बरामद करती है। फर्नांडो को ये बात न्यूज से पता चल जाती है। फर्नांडो कहीं और जा रहा था, तब टैक्सी ड्राइवर बताता है पुलिस उस चोर को यही कहीं ढूंढ रही है। उसे लगता है इतनी बड़ी चोरी कोई आम आदमी प्लान नहीं कर सकता, वो कोई बहुत बड़ा नेता होगा जो अब कहीं दूर किसी आइलैंड पर होगा। लेकिन उसे क्या पता चोरी का मास्टरमाइंड उसके बाजू ही बैठा है। फिर गाइटा पकड़ा जाता है। उसके बाद पुलिस एल को भी पकड़ लेती है। सबसे बुरा मारियो के साथ होता है। वो जब अपनी बेटी के साथ टाइम स्पेंड कर रहा था तभी पुलिस उसे पकड़ने आती है और गलती से उसकी बेटी को भी पकड़ लेती है। अगले सीन में हम देखते हैं मारियो से उसकी बेटी मिलने आई है। मारियो उससे बहुत माफी मांगता है, उससे वादा करता है वो ये काम छोड़ देगा। उस पर भरोसा करना मुश्किल था क्योंकि उसने ये वादा कई बार किया था, लेकिन इस बार वो बिल्कुल सच बोल रहा था, इसीलिए उसकी बेटी मान जाती है और उसे माफ कर देती है। फिर हम फर्नांडो को देखते हैं, वो कहीं कैंपिंग कर रहा था, तभी वहां पुलिस आती है और उसकी आईडी मांगती है। फर्नांडो वही बैठ जाता है क्योंकि अब उसका बचना मुश्किल था। वो लोग भी उसे पहचान जाते हैं। अगले सीन में हम फर्नांडो को जेल से बाहर आते हुए देखते हैं। बाहर नई गाड़ी में मारियो उसे लेने आया था। दोनों एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश होते हैं। मारियो बताता है अब वो रिटायर हो चुका है। फर्नांडो अभी भी माल फूक रहा था। फिर दोनों भी वहां से निकल जाते हैं और ये मूवी यही खत्म होती है। आप सोच रहे होंगे सभी तो पकड़े गए तो फिर उनके चोरी करने का क्या फायदा हुआ। असल में फर्नांडो ने पकड़े जाने के बारे में भी सोच रखा था, जो हमें मूवी के एंड में बताया जाता है। साथ ही हमें बैंक ऑफ रियो में हुई चोरी की असली फुटेज भी दिखाई जाती है। हमें वो वैन दिखाई जाती है, फिर वो सुरंग दिखाई जाती है, फिर वो बोट दिखाई जाती है, फिर वो गडर दिखाया जाता है जहां से वो लोग निकले थे। मीडिया और पुलिस को लग रहा था ये चोर कोई टीनेजर होंगे। फिर हमें बताया जाता है उन लोगों के साथ आखिर हुआ क्या। तो पकड़े जाने के बाद पांचों को 5 से 7 साल की सजा हुई, लेकिन उनकी सजा कम कर दी गई क्योंकि ये प्रूफ हो गया था कि इस्तेमाल किए गए सभी हथियार नकली थे। डॉग कभी पकड़ा नहीं गया क्योंकि उसकी पहचान नकली थी। फिर हमें पता चलता है किसी को भी 1 साल 7 महीने के ऊपर सजा ही नहीं हुई क्योंकि उन्होंने सिर्फ चोरी की थी, किसी का मर्डर नहीं किया, हथियार नहीं रखे, किसी को खरोच तक नहीं पहुंचाई। और चोरी की सजा क्या होगी? सिर्फ मारियो को 7 साल की सजा हुई थी, वो भी उसके पुराने क्रिमिनल रिकॉर्ड की वजह से। जब फर्नांडो का इंटरव्यू लिया गया तब उसने बताया था उसने वहां से निकलने के 2 प्लान बनाए थे और इतना ही नहीं, वो बैंक से निकलने के बाद पुलिस वालों के सामने से गया था, जिसकी फुटेज अभी आप देख रहे हैं। बाद में बैंक ने सभी कस्टमर्स के नुकसान की भरपाई करी। अपनी सजा पूरी करने के बाद वो सब रिहा हो चुके हैं। अब यहाँ आता है असली खेल और फर्नांडो का मास्टर प्लान। असल में किसी को पता ही नहीं है सेफ्टी डिपॉजिट बॉक्सेस में कितने पैसे थे, क्योंकि सेफ्टी डिपॉजिट बॉक्स ही एक ऐसी चीज है जिसका बैंक के पास रिकॉर्ड नहीं होता। लेकिन बैंक ने अंदाजा लगाया था सब मिलाकर 25 मिलियन डॉलर हो सकते हैं, लेकिन पुलिस को सिर्फ लगभग 1.75 मिलियन डॉलर और 8 किलो ज्वेलरी ही बरामद हुई, क्योंकि उन पैसों का कोई हिसाब नहीं था तो उन पर इल्जाम भी नहीं लगाया जा सकता।
उन्होंने चोरी की, चोरी की सजा भी पूरी कर ली और उसके बाद भी वो अमीर बन गए। ना ही उन्हें कानून का डर था, ना ही उन्हें पुलिस का डर था और ना ही उन्हें किसी से छुपने की जरूरत थी, क्योंकि उन्होंने अपनी सजा पूरी कर ली थी। तो ये था फर्नांडो का मास्टर प्लान। चोरी भी हो गई, सजा भी खत्म हो गई, उसके बाद भी वो लोग अमीर हो गए। तो इसी के साथ ये मूवी भी यही एंड होती है। तो दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो और ये मूवी आपको बहुत पसंद आया होगा, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में मैंने बहुत मेहनत की है। अगर आपको ये वीडियो जरा सा भी पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। तो मिलते हैं अगली बार किसी और अमेजिंग मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ। Peace out.